Hi winners, I hope you all are well. This side rajeev anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, आज की इस वीडियो के अंदर avive crypto mining project के ऊपर पूरी बात करते हैं। अगर अभी तक आप लोगों ने avive की crypto mining ही शुरू नहीं की, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक है। सबसे पहले avive की crypto mining को ज्वाइन कीजिए। सबसे बड़ा बेनिफिट आज की डेट में avive की माइनिंग ज्वाइन करने का क्या है? रिसेंटली अगर मैं नोड की बात करूं तो अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं 4689 नोड चल रहा है। Means we are in early stage of Avive network. Avive के बारे में आप लोगों को काफी सारी चीजें ऑलरेडी क्लियर हो चुकी होंगी। जैसे हम लोग avive के usecases की बात करते हैं, जहां पर proof of digital footprint, augmented reality, mixed reality, wide usecases और मार्केट प्लेस की बात की जा रही है। वाइड usecases में जब मैं क्लिक करके देख रहा हूं तो avive का जो नेक्स्ट फोकस है वो Gaming, NFTs, VR MR, DeFi, DAO, digital collectibles और Metaverse है। मतलब कहीं ना कहीं पर avive प्रोटोकॉल के अंदर एक बहुत बड़ा पोटेंशियल है आने वाले टाइम में। और avive के बारे में अगर आपको थोड़ी सी डीपली स्टडी करनी हो तो यहां पर आपको एक बिल्कुल क्लियर चीज मिल जाती है जो avive के रोड मैप से हमें क्लियर हो जाती है कि avive एग्जैक्टली कितना बड़ा पोटेंशियल मार्केट में बना सकता है। उसके लिए आपको सिंपली इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसके रोड मैप पर क्लिक करना है। अब देखिए, जैसे मैंने रोड मैप पर क्लिक किया तो यहां पर avive का इकोसिस्टम सिंपली टर्म में डिस्कस है कि पहले avive अपने मल्टीपल्स ऑफ usecases पे काम करेगा। जैसे अगर मैं बात करूं wallet, MPC wallet with the partnership of Particle Network already Avive का आ चुका है। दूसरा NFT, पहला जो जेनेसिस NFT थे 5000 NFT को मिंट ऑलरेडी किया जा चुका है, यानी कि usecases में दो usecases ऑलरेडी आ चुके हैं। तीसरे यूज की बात करूं जहां से avive की शुरुआत हुई, PON proof of networking consensus, या आप बोल सकते हैं प्रूफ ऑफ नेटवर्किंग प्रोटोकॉल, तो यहां पर सोशल कनेक्शन का भी जो पॉइंट है वो avive के यूज केस में आ चुका है। प्रूफ ऑफ डिजिटल फुटप्रिंट की बात करें तो avive अब अपने सेकंड टास्क परफॉर्म करने वाला है। जैसे avive के अंदर मेनली तीन टास्क पर फोकस किया गया है, जिसमें सबसे पहली थी avive profile मिंट, जो मुझे लगता है कि सभी लोगों ने कर लिया होगा, जिसके लिए हमें 2 या 3 रुपए का इथेरियम जो है वो लगाना था, सिर्फ 2 या 3 रुपए का, और आर्बिट्रम चेन के अंदर इथेरियम को बाय करके अपने सिंपली प्रोफाइल को मिंट कर लेना था, क्योंकि ये अब एक स्टार्ट हो चुका है दोस्तों वेब थ्री। वेब 3.0 आप भी जानते हैं, जहां पर सेल्फ कस्टडी की बात की जाती है, डिसेंट्रलाइजेशन की बात की जाती है, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी की बात की जाती है। और वेब थ्री में अगर मैं नॉन कस्टोडियल वॉलेट की बात करूं तो जैसे avive ने अपना एक वाइड यूज केस के अंदर MPC wallet with the partnership of Particle Network भी डिस्कस कर दिया है, डिस्प्ले हमारे सामने कर दिया है। इसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, आज आप देखिए अगर मैं layer 2 स्केलिंग सॉल्यूशन की बात करता हूं तो वहां पर एआरबी और पॉलीगॉन मैटिक एग्जैक्टली इथेरियम को स्केल करने के लिए बिल्कुल रेडी है। ऐसे ही शिबेरियम नेटवर्क के अंदर बोन जो है वो भी कहीं ना कहीं पर एल टू स्केलिंग सॉल्यूशन है।
Avive का भी आप रोड मैप देखें तो layer two roll up technology Avive अपने सभी यूज केस को डेवलप करने के बाद फाइनली इसी पर फोकस करने वाला है। और layer 2 रोल अप के नीचे आपको साफ दिख रहा है लिखा हुआ है इथेरियम, मतलब कहीं ना कहीं पर avive भी रोल अप टेक्नोलॉजी को यूज करके इथेरियम की स्केल अप में ही layer 2 प्रोजेक्ट में काम करेगा। यानी कि आने वाले टाइम में हम लोगों को वीवी जो टोकन्स होने वाले हैं उसका स्टेकिंग ऑप्शन भी मिलने वाला है। दैट्स वाई हम लोग यहां पर DeFi as a use case भी देख पा रहे हैं। Gaming एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, तो Gaming के अंदर भी कहीं ना कहीं पर प्ले और अर्न का ऑप्शन या फिर बर्न का ऑप्शन जो है वो भी हो सकता है कि avive के Gaming ऑप्शन में डाला जाए। इसके बाद अगर आप लोग avive का कंप्लीट व्हाइट पेपर चेक करें तो ज्यादातर लोगों का फोकस होता है कि वो सीधा टोकनॉमिक्स में फोकस करते हैं कि एग्जैक्टली टोकनॉमिक्स क्या है, कितने नंबर ऑफ सप्लाई है avive टोकन की। आप भी जानते हैं अभी तक avive ने अपने टोकन की जो टोटल सप्लाई है, मार्केट कैप या टोटल सप्लाई जो है, उसे डिस्कस नहीं किया है। कहीं ना कहीं पर ना ये एक मेजर हर्डल है। तो ट्विटर के ऊपर कई बार आपको बहुत ज्यादा नेगेटिव कमेंट मिलते हैं, क्योंकि जब तक एक प्रोजेक्ट अपना सप्लाई को फाइनली कंफर्मेशन नहीं करती है तो यूजर का बिलीव सिस्टम नहीं बनता है। लेकिन कुछ ऐसी चीजें हैं जिससे हम लोग बिलीव कर सकते हैं जो avive के व्हाइट पेपर में टर्म सेक्शन में लिखी गई हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है दोस्तों डेलीगेट प्रूफ ऑफ स्टेक, मतलब डीपीओएस एक कंसेप्ट है, बिल्कुल नया कंसेप्ट है। जैसे हम लोग पहले प्रूफ ऑफ स्टेक समझते थे, लेकिन अब जो है वो डेलीगेटेड प्रूफ ऑफ स्टेक, जहां पर वैलिडेटर्स की बहुत बड़ी एक चेन बन जाती है, उसका भी कहीं ना कहीं पर रोल जो है डीपीओएस सिस्टम का वो avive के इस प्रॉपर कॉन्सेंस प्रोटोकॉल में रहने वाला है। इसके अलावा बाइनेंस ने रिसेंटली आपने देखा होगा जब इथेरियम के जो फाउंडर है विटालिक बुटरिन, उन्होंने एक सेल्फ बाउंड टोकन एसबीटी टाइप का टोकन लॉन्च किया था, जहां पर हर यूजर की आइडेंटिटी के हिसाब से टोकन दिए जाते थे। तो ओवरऑल इसके अंदर भी एसबीटी सोल बाउंड टोकन जो है उसका कंसेप्ट भी डाला गया। देखिए ऐसा आप मेंशन है कि थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त को इथेरियम के फाउंडर विटालिक बुटरिन ने इस कंसेप्ट को इंट्रोड्यूस किया था, सोल बाउंड टोकन, जिसकी वजह से हम लोगों ने avive के प्रोफाइल को मिंट किया है। और आज वेब 3.0 के अकॉर्डिंग जितने भी avive के मिंटर्स हैं उनकी जब से NFT मिंट हो चुकी है तो एक यूनिक आइडेंटिटी बन चुकी है, प्रूफ ऑफ डिजिटल फुटप्रिंट जैसा यूज केस जो है वो avive कॉन्सेंस प्रोटोकॉल में ऐड किया जा चुका है। इसके अलावा proof of networking, proof of stake, validators, Z K EVM, ये सभी जो टेक्नोलॉजी का पार्ट है जो मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, Z K rollup technology layer two scaling solution होने वाला है। और उसके बाद जीरो नॉलेज जिसको हम बोलते हैं ईवीएम कंपैटिबल, तो एग्जैक्टली avive वो भी होगा। Z K EVM zero knowledge according to EVM, Ethereum virtual machine जिसको हम बोलते हैं, तो वो भी कंपैटिबिलिटी का जो पॉइंट है वो avive के स्केलेबल कॉन्ट्रैक्ट के अंदर एग्जीक्यूट किया जाएगा। अब यहां पर देखिए रिसेंटली अगर आप ट्विटर पर avive को फॉलो करते हैं और avive से रिलेटेड ट्वीट्स देखते हैं तो कहीं ना कहीं पर आपको ऐसा ट्वीट भी देखने को मिला होगा कि अगर avive कोर की तरह अपनी सप्लाई को नियर बाय रखता है, जैसे कोर की सप्लाई है 2.1 बिलियन, और जब हम जानते हैं जब कोर लॉन्च हुआ था इनिशियली 500 रुपीज से ऊपर गया था। अगर मैं इंडियन एक्सचेंज Suncrypto की भी बात करूं, अगर आप लोगों ने Suncrypto भी ज्वाइन नहीं की है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इंडियन की सबसे लीडिंग crypto एक्सचेंज Suncrypto का लिंक भी मिल जाएगा। आप लोग मेरे referral लिंक से ज्वाइन कर सकते हैं। मेरा जो कोड है वो है one nine one three 1312, अदरवाइज आप डायरेक्ट लिंक से Suncrypto को ज्वाइन भी कर सकते हैं। अब Suncrypto में जब कोर का स्टार्टिंग लिस्टिंग हुई थी तो कोर का प्राइस इनिशियल टाइम पर फाइव हंड्रेड रुपीज तक चला गया था। रिसेंटली मैं बात करूं तो कोर का जो प्राइस है वो हाफ ऑफ द डॉलर है, but according to supply two point one dollar, two point one billion की सप्लाई जो है वो एक बहुत पॉजिटिव इंपैक्ट डाल रही है आज भी मार्केट में। हम नेक्स्ट बुल रन के लिए कोर को एक काफी बड़ा पोटेंशियल का प्रोजेक्ट मान भी रहे हैं। अब दोस्तों नेक्स्ट बुल रन या हम लोग नेक्स्ट बिटकॉइन हॉल्विंग की बात करें 2024 में, जहां पर अभी हमें बहुत बड़ी प्राइस मूवमेंट देखने को मिल रही है, वहां पर अगर मैं बात करूं तो अगर avive जिस हिसाब से अभी अपने 4 6 8 9 नोड में है, आने वाले 6 महीने साल के अंदर जब avive एक प्रॉपर अपना वीवी टोकन लॉन्च करेगा, सबसे पहले ब्लॉकचेन की अनाउंसमेंट होगी और avive के जितने वाइड usecases हैं इन सबको कोलैबोरेट करके अगर avive फाइनली लॉन्च करता है विद अ मिनिमम सप्लाई, मतलब अगर आप इसको समझिए 5 बिलियन या 5 बिलियन से कम की सप्लाई रहती है तो डेफिनेटली हम लोग avive के अंदर भी वो पोटेंशियल देख पाएंगे। उस पोटेंशियल से avive का प्राइस भी हमें इनिशियली जो है वो 20-25 रुपए जाता हुआ दिख-, डेफिनेटली दिखाई देगा और एक रिसेंट हाइप होगी। आप भी जानते हैं हर प्रोजेक्ट में एक रिसेंट हाइप बनानी जरूरी है। तो avive इस टाइम पर अगर वर्ल्ड वाइड आप बात करो विदाउट वीसी, जो avive की सबसे बड़ी टैगलाइन है कि avive जो है विदाउट वीसी जो है वो इस टाइम पर काम कर रहा है और इस टाइम पर वर्ल्ड की largest on chain VC free sovereign community बन चुकी है। मतलब सारी ट्रांजैक्शन जो है वो ऑन चेन हो रही है, कोई भी एक ट्रांजैक्शन, कोई भी एक मूवमेंट, कोई भी प्रोफाइल मिंटिंग है वो ऑफ चेन नहीं हो रहा। ये सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। बहुत ही कम टाइम में avive ने अपनी बहुत बड़ी कम्युनिटी बना ली है विदाउट वीसी। अब यहां पर आप देखिए, जब कहीं ना वेंचर कैपिटलिस्ट की बात ना की जाए और इतने सारे नंबर ऑफ usecases की बात की जाए तो कहीं ना कहीं पर प्रोजेक्ट का एक सस्टेनेबल ग्रोथ बनता है। लेकिन कहीं ना कहीं पर crypto मार्केट में सबसे बड़ा इंपैक्ट होता है प्रोजेक्ट की सप्लाई और उसके अकॉर्डिंग ट्रेडिंग मूवमेंट का। और आप भी जानते हैं इनिशियली ट्रेडिंग मूवमेंट्स के लिए, इनिशियली ट्रेडिंग के अंदर मैनिपुलेट करने के लिए या ट्रेडिंग को मूवमेंट लाने के लिए कहीं ना कहीं पर प्रोजेक्ट के अंदर बहुत स्ट्रॉन्ग यूज केस होना जरूरी है, जिसके लिए ऑलरेडी avive रेडी है। तो मैं आपको इसलिए बार-बार बोल रहा हूं कि देखिए इसमें हमारा एग्जैक्टली कोई पैसा नहीं लगने वाला। हमने सिंपली 1 आवर के अंदर या विद इन 24 आवर एक बार आके अपनी ऐप, ऐप के अंदर जो नोड चल रहा है उसके अकॉर्डिंग क्लिक करना है और अपने रिवॉर्ड ले लेने हैं। इवन वीकली हमें बिटकॉइन के रिवॉर्ड भी मिलते रहते हैं। डेफिनेटली अभी एमपीसी वॉलेट के अंदर आपने देखा होगा कि बिटकॉइन और avive का जो वीवी टोकन है उसको ट्रांसफर नहीं किया जा रहा है, लेकिन आने वाले टाइम में जब ये लॉन्च होगा तो डेफिनेटली हम लोग बिटकॉइन को भी विड्रॉल कर पाएंगे अपने एमपीसी वॉलेट में, जो avive का ही नेटिव वॉलेट है, और अपने वीवी टोकन से भी इजीली हम लोग बेनिफिट बना पाएंगे। So overall I can say कि अगर आप लोग इसका व्हाइट पेपर स्टडी करें और व्हाइट पेपर के अंदर नंबर ऑफ usecases देखें, गवर्नेंस प्रोटोकॉल देखें या टोकनॉमिक सिस्टम देखें, सोशल इंफ्रा लेयर देखें, टेक्निकल प्रोटोकॉल देखें, और स्पेशली जहां से avive की शुरुआत हुई प्रूफ ऑफ नेटवर्किंग प्रोटोकॉल, अगर वहां पर ध्यान दें, एक यूनिक आइडेंटिटी लेकर ये प्रोजेक्ट इस टाइम पर crypto मार्केट में एंटर कर चुका है और बहुत ही कम टाइम के अंदर avive ने अपना एक काफी स्ट्रॉन्ग रोड मैप, काफी स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी भी बना ली है। तो मुझे नहीं लगता कि हमें इस टाइप के mining प्रोजेक्ट को लूज करने की बिल्कुल भी रिक्वायरमेंट है। सो प्लीज अगर आप लोग ऑलरेडी माइनर हैं, ऑलरेडी मेरे referral लिंक से mining कर रहे हैं, तो आप लोग एटलीस्ट अपनी NFT को डेफिनेटली मिंट कर लीजिए और avive की सेकंड टास्क की वेट कीजिए जो बहुत ही जल्दी आने वाली है।
Avive की जो दो, अ, ट्विटर प्रोफाइल है, avive world और avive app, इन्हें यहां पर कंफर्म कर दिया गया है। अब avive का पार्टनर वॉग्यू जो है वो स्टार्ट होने वाला है, जो एक नेक्स्ट सेकंड स्टेप होने वाला है। अगर आप लोग तीनों स्टेप की बात करें तो यहां पर देखिए पहला स्टेप ऑलरेडी हो चुका है। अगर आप लोग अब तक मिंट नहीं किया तो आप लोग मिंट कर सकते हैं अपनी NFT को। और सेकंड देखिए, अगर मैं यहां पर चेक पर क्लिक कर रहा हूं, जहां पर एक नया होराइजन, एक नया एंडेवर की बात की जा रही है, वहां पर कमिंग सून आ रहा है। It means बहुत ही जल्दी, आज से 3 से 4 दिन पहले avive ने अनाउंस किया है, तो बहुत ही जल्दी हम लोग सेकंड फेज या सेकंड, uh, वाइड यूज केस को एक्सेस कर पाएंगे avive के। और उसके बाद होगा avive का थर्ड, जहां पर आप लोग यहां साफ मेंशन है elevate the thrill and win big, यानी कि कहीं ना कहीं पर हमें हो सकता है गिव वे या एयर ड्रॉप्स की हेल्प से भी कुछ ना कुछ बेनिफिट हो। So overall I can say please join Avive mining today, क्योंकि it is the next big revolution in web 3.0 with the wide usecases of Avive network mining app. So this is all about today, but please keep it in mind you are in the highly volatile market. So if you want to buy, if you want to start, if you want to trade in crypto, please, please, please do your own research first. Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.